Hello children, in this video we will do a Python program in which we first we will create a tuple, okay, by taking in, input from the user and then we will find out the maximum and minimum values in the tuple, okay. तो क्या है, हम एक Python प्रोग्राम बनाएंगे जिसके अंदर सबसे पहले हम एक tuple को क्रिएट करेंगे यूजर से इनपुट लेके, एंड सेकंड स्टेप हमारा क्या है, हम उसमें मैक्सिमम एंड minimum वैल्यूज को फाइंड आउट करेंगे, राइट। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, tuple को क्रिएट करना है। तो यहाँ पे हमने tuple फंक्शन का यूज किया है। ओके, जब tuple फंक्शन के अंदर आप कोई भी आर्ग्यूमेंट नहीं लेते हो तो वो कौन सी tuple क्रिएट करती है, एम्प्टी tuple क्रिएट करती है। तो यहाँ पे हमारा टी क्या स्टोर करेगा, एक एम्प्टी tuple को स्टोर करेगा। Fine, okay, now next step is to find out how many values you want to insert in the tuple. Okay, next step में हम क्या फाइंड आउट करेंगे कि हमें अपनी tuple में कितनी वैल्यूज को डालना है। ओके, तो आपने इसके लिए क्या किया, इनपुट फंक्शन का यूज किया। इनपुट फंक्शन की हेल्प से आप यूजर से इनपुट कराओगे। ओके, आपने यहाँ पे प्रॉम्प्ट को डिस्प्ले किया, total number of values in a tuple. Okay, तो यूजर इनपुट फंक्शन की हेल्प से क्या होता है, प्रॉम्प्ट डिस्प्ले होता है और यूजर अपनी वैल्यू को इंसर्ट करता है। ओके, तो जो भी वैल्यू आएगी, ओके, अब इनपुट फंक्शन क्या करता है, यूजर से जो भी इनपुट लेता है वो किस फॉर्म में होता है, वो स्ट्रिंग फॉर्म में होता है, राइट। बट यहाँ पे हमें क्या चाहिए, नंबर चाहिए, ठीक है, इंटीजर वैल्यू चाहिए। तो हमने इनपुट फंक्शन को किससे एनक्लोज करा दिया, हमने इंटीजर फंक्शन से एनक्लोज करा दिया। मतलब इनपुट फंक्शन को हमने डाल दिया इंटीजर फंक्शन के अंदर। तो जो भी वैल्यू आएगी इनपुट फंक्शन की वो क्या बन जाएगी, इंटीजर बन जाएगी। और इंटीजर बन जाने के बाद हमने उसको कहाँ डाल दिया, एन वेरिएबल में। ओके, नाउ फर्स्ट हमने एम्प्टी tuple को क्रिएट किया। सेकंड हमने क्या किया, हमने यूजर से इनपुट कराया कि tuple के अंदर कितनी वैल्यूज डालनी है। फाइन, नाउ अब अब हम क्या करेंगे, वन बाय वन यूजर से वैल्यू को tuple के अंदर एंटर कराएंगे। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, फॉर लूप, राइट। यहाँ पे हमने फॉर लूप यूज किया, for I in range N. तो अब ये जो फॉर लूप है वो कितनी बार चलेगा, कितने टाइम्स चलेगा, एन टाइम्स चलेगा। फाइन, ओके, एन टाइम्स चलेगा। और जो आई वेरिएबल है वो क्या करेगा, वन बाय वन <laughs> जब तक कि वो अन एन वैल्यूज एक्सेस नहीं कर लेता तब तक कि वो वैल्यूज को यूजर से इनपुट कराता रहेगा। फाइन, तो फर्स्ट टाइम चलेगा। जैसे यहाँ पे आ, मान लो यूजर ने, जैसे यहाँ पे है total number of values in the tuple five, output हम यहाँ से देखते हैं। देखो total number of values in tuple four, four input करा दिया, तो यहाँ पे हमारा क्या है, n is what, n is four. Okay, तो this loop will run four times. Okay, तो फर्स्ट आई वन को कंटेन करेगा, फर्स्ट टाइम चलेगा, फर्स्ट टाइम चलेगा। तो यहाँ पे लूप के अंदर की कमांड्स एग्जीक्यूट होंगी। यहाँ पे देखो अंदर हमने क्या कमांड्स दी हैं लूप के अंदर, Input enter elements okay elements को एंटर कराया, जो भी एलिमेंट आप एंटर करोगे वो कहाँ चला जाएगा? वेरिएबल ए में okay and next is T equal to T plus A तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो एम्प्टी tuple है उसमें वो एलिमेंट्स को ऐड करा रहे हैं और you can say append करा रहे हैं राइट जो फ़र्स्ट एलिमेंट आपने एंटर कराया सिक्स ओके वो tuple में जाके एंटर हो जाएगा राइट सिक्स देन क्या होगा? सेकंड पहले वन टाइम लूप चला ओके अब क्या है? सेकंड टाइम लूप चलेगा ओके फिर आपका प्रॉम्प्ट डिस्प्ले होगा एंटर एलिमेंट आपने एंटर करा दिया नाइन ठीक है? तो फ़र्स्ट लूपिंग में क्या हुआ था? सिक्स एंटर हुआ था आपका फाइन सेकंड लूप में आपका नाइन एंटर हो गया अपेंड हो गया आपके tuple के अंदर, ठीक है? ओके जब आपका थर्ड टाइम लूप चला थर्ड टाइम आपका लूप चलेगा, ठीक है? फिर आपने एंटर करा दिया यहाँ पे three okay third time loop चलेगा, यहाँ पे आप वैल्यू थ्री को एंटर कराओगे, ठीक है? तो इसमें आपने वैल्यू एंटर करा दी थ्री फाइन देन आपका लूप चलेगा four times fine four times चलेगा तो फोर टाइम जब आपका लूप चला फोर टाइम जब आपका लूप चला तो आपने वैल्यू को एंटर करा दिया टू ओके तो ये आपने क्या किया? अपनी tuple क्रिएट कर दी, ठीक है? देखो फ़र्स्ट टाइम लूप चला तो इसमें सिक्स ऐड हुआ आपकी tuple में देन सेकेंड टाइम लूप चला तो नाइन ऐड हो गया थर्ड टाइम लूप चला तो थ्री ऐड हो गया एंड फोर्थ टाइम लूप चला तो टू ऐड हो गया, ये आपकी tuple बन के आ गई। फाइन ये आपकी कंप्लीट tuple आपने बना ली। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, इस tuple में से फाइंड करना है कि मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है और minimum वैल्यू कौन सी है। तो इसके लिए हम किस फ़ंक्शन का यूज़ करेंगे, मैक्स एंड मिन फ़ंक्शन का यूज़ करेंगे। तो आपने सिंपली क्या कमांड दिया, print maximum value of tuple, okay ये जो आपने दिया है डबल कोट्स में वो एज इट इज आएगा। उसके बाद आपने क्या किया, मैक्स फ़ंक्शन के अंदर tuple नेम को पास कर दिया। फाइन मैक्स फ़ंक्शन के अंदर जब आप tuple को पास करते हो तो क्या करता है, मैक्स फ़ंक्शन tuple के अंदर जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उसको डिस्प्ले करा देता है। तो इसने क्या किया, यहाँ पे nine is the maximum value, तो मैक्स फ़ंक्शन क्या करेगा, नाइन को डिस्प्ले करा देगा, रिटर्न कर देगा, राइट। तो यहाँ पे नाइन आ गया। देन आपने नेक्स्ट कमांड दिया print minimum value of tuple, ठीक है। फिर आपने क्या किया, मिन फ़ंक्शन का यूज किया और मिन फ़ंक्शन के अंदर आपने tuple को पास कर दिया, राइट। अब मिन फ़ंक्शन क्या क्या रिटर्न करेगा tuple में से, जो सबसे छोटा एलिमेंट होगा, minimum एलिमेंट होगा। तो यहाँ पे टू सबसे छोटा एलिमेंट है, तो क्या किया है, मिनिमम मिन फ़ंक्शन ने टू को रिटर्न कर दिया, फाइन। तो इसमें आ, आ, इस प्रोग्राम में आपने क्या किया, फर्स्ट यूजर की इनपुट की हेल्प से tuple को क्रिएट किया, फाइन। ये हमने अब tuple को बनाया। फिर हमने मैक्स एंड मिन फ़ंक्शन की हेल्प से फाइंड आउट किया कि इस tuple के अंदर मैक्सिमम और minimum एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, ओके।
Okay, now the next program is Python program to find the mean of value stored in a tuple. Okay, तो हमें क्या करना है, जो tuple के अंदर वैल्यू स्टोर है उनकी मीन वैल्यू निकालनी है, राइट। मीन वैल्यू आप कैसे निकालते हो, sum of values divided by the number of values. Okay, तो सबसे पहले हम हम लोग क्या करेंगे, tuple को एंटर कराएँगे। आपने इनपुट की हेल्प से यूजर से क्या किया है, tuple को एंटर कराया है। ओके, अब देखो मैंने यहाँ इनपुट फंक्शन को इवल फंक्शन के अंदर एनक्लोज किया है, ठीक है। इवल फंक्शन के अंदर एनक्लोज इसलिए किया है, इवल फंक्शन का क्या यूज होता है, इवल फंक्शन का यूज होता है जो भी वैल्यू आप इनपुट कराओगे, इंटीजर कराओगे तो इवल फंक्शन उसको इवेल्युएट करे करके इंटीजर में कन्वर्ट कर देगी। आप स्ट्रिंग कराओगे तो उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगी, फ्लोट कराओगे तो फ्लोट में कन्वर्ट कर देगी। तो it is very easy for us to convert the values. Okay, ऐसा नहीं कि क्योंकि इनपुट फंक्शन क्या करता है, सारी वैल्यूज को स्ट्रिंग फॉर्म में लेता है, फाइन। बट इवल फंक्शन क्या करता है, जो जिस डेटा टाइप में वैल्यू एंटर होती है उसी डेटा टाइप में उसको इवेल्युएट कर देता है, मीन्स उसको कन्वर्ट कर देता है, फाइन। तो यहाँ पे इवल फंक्शन का हमने इसलिए यूज किया है। आपने tuple को एंटर कराया, tuple कहाँ चला गया, टी वन वेरिएबल में। देखो यहाँ आपने एंटर tuple, ये आपका tuple है two four six eight ten, fine. Next step क्या है, हमने क्या किया, लेंथ फाइंड आउट की है tuple की by using the len function. Len function के अंदर हमने टी वन को पास कर दिया, tuple नेम को पास कर दिया, तो हमारी tuple की लेंथ आ गई। tuple लेंथ क्या है, number of elements in the tuple, मतलब tuple के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो ये हमने लेंथ वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दिया। ओके, हमें क्या निकालना है, मीन निकालना है। तो हमारे हमने दो वेरिएबल लिए हैं यहाँ पर, मीन एंड सम, और अभी इनिशियली दोनों की वैल्यू क्या है, जीरो। ओके, दोनों की वैल्यू क्या है आपकी, जीरो, राइट। तो अब नाउ नाउ अब क्या करना है, हमें क्या करना है, tuple एलिमेंट्स का सम करना है। तो उनको सम करने के लिए वन बाय वन एक्सेस करना पड़ेगा tuple एलिमेंट को। ओके, तो access one by one access करने के लिए बेस्ट आपके पास जो एक मेथड है वो क्या है, by by using the loop. तो यहाँ पे हम फॉर लूप का यूज करें, for I in range zero length, fine. तो लूप क्या करेगा, स्टार्ट करेगा जीरो इंडेक्स से एंड लेंथ माइनस वन तक चलेगा, राइट। तो नेक्स्ट कमांड क्या है, sum plus equal to tuple name I, T one I, T one I means अब आई की वैल्यू सबसे पहले आई क्या करेगा, जीरो इंडेक्स वैल्यू को एक्सेस करेगा, ठीक है, जीरो इंडेक्स वैल्यू को एक्सेस करेगा। तो यहाँ पे जो जीरो इंडेक्स की वैल्यू, यहाँ पे देखो T one I, T one I इसका मीनिंग क्या हुआ, जब ये फर्स्ट टाइम लूप चलेगा तो टी वन Zero, fine. T one zero पे हमारा क्या है, हमारा टू है। टी वन जीरो पे यहाँ पे यू कैन सी यहाँ पे टू है हमारा जीरो, तो ये क्या है, टू को एक्सेस करेगा। तो सम देखो, तो यहाँ पे हमारी सम की वैल्यू फर्स्ट टाइम पे क्या होगी, अभी सम की वैल्यू जीरो है, जीरो प्लस टू, जो फर्स्ट टाइम आपका लूप चलेगा। फाइन, ओके, फर्स्ट टाइम आपका लूप चलेगा, उसके अंदर आपकी सम की वैल्यू क्या है, जीरो प्लस टू, राइट। तो सम की वैल्यू हमारी क्या हो गई, टू, ठीक है। यहाँ पे हमारी सम की वैल्यू अब क्या हो गई है, टू, हमने सम की वैल्यू ले ली है टू। फाइन। सेकेंड आइट्रेशन में, अब सेकेंड आइट्रेशन में आई क्या एक्सेस करेगा, इंडेक्स वन को एक्सेस करेगा, ठीक है, इंडेक्स वन को एक्सेस करेगा। फर्स्ट आइट्रेशन में आई की वैल्यू क्या थी, जीरो थी। सेकेंड आइट्रेशन में आई की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। ओके, सेकेंड आइट्रेशन में वन होगी, मीन्स टी वन में अब क्या आ जाएगा, टी वन, अब टी वन की यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, टी वन की वैल्यू हो जाएगी वन। ओके, ठीक है, तो सम हमारा क्या हो जाएगा, सम इज इक्वल टू, अब सम की वैल्यू फर्स्ट आइट्रेशन में हमें क्या मिल गई थी, टू मिल गई थी ना फर्स्ट आइट्रेशन में, तो अब हमारी सम की वैल्यू है two plus T one, T one, ठीक है, टी वन पे कौन सी वैल्यू है, टी वन वन पे हमारी कौन सी वैल्यू, टी वन वन पे हमारी वैल्यू है फोर, फोर है। ओके, तो ये हमारा आ गया सिक्स। फाइन, ओके, अब नेक्स्ट आइट्रेशन में आई क्या लेगा, आई लेगा इंडेक्स टू, ठीक है, इंडेक्स टू को एक्सेस करेगा। ओके, अगेन हमारी ये वाली कमांड एग्जीक्यूट होगी। अब हमारा अगेन सम, अब हमारे पास सम क्या है, सम हमारे पास ऑलरेडी सिक्स है। फाइन, ओके, और टी वन पे अब कौन सी वैल्यू है, टी वन पे आपकी वैल्यू है इंडेक्स टू की वैल्यू, ठीक है, और इंडेक्स टू की वैल्यू क्या है यहाँ पर, सिक्स। ओके, तो ये क्या हो गया, ट्वेल्व। फाइन, समझ में आ रहा है आपको मेथड। यहाँ पे आई क्या है, I is a variable which will access the index value one by one. First zero index उसको उस आई ने एक्सेस किया, नीचे हम गए, कमांड है sum plus equal to T one I. तो सम इसका, इस कमांड का क्या मीनिंग होता है, sum equal to sum plus T one I. Okay, तो पहले टी वन में क्या आया, जीरो इंडेक्स की वैल्यू, तो जीरो इंडेक्स से आ गया टू। फाइन, फिर उसमें क्या आया, सेकेंड आइट्रेशन में आई ने एक्सेस की वन, इंडेक्स वन, तो टी वन में क्या आ गया, इंडेक्स वन की वैल्यू डेट इज फोर।
फाइन। फिर आई ने एक्सेस किया next index value that is two, तो टी वन टू इंडेक्स पे हमारे पास क्या है, सिक्स, सिक्स आ गया, फाइन। तो ऐसे करके आपका पूरा, अ, सम होता जाएगा, ठीक है, सम ऑफ वैल्यूज आ जाएगा, ओके। सम आपका निकल जाएगा कंप्लीट, ठीक है। अ, अभी ट्वेल्व आ गया है, देखो सम यहाँ पे हमारा ट्वेल्व आ गया है, ठीक है। अगर आप उसको कंप्लीट करना चाहते हो तो कंप्लीट भी कर सकते हो, ट्वेल्व प्लस हो जाएगा आपका, देन नेक्स्ट आइट्रेशन में एट, ठीक है, नेक्स्ट आइट्रेशन में आपका एट हो जाएगा, दैट इज ट्वेंटी, फाइन। फिर आपका अगेन नेक्स्ट आइट्रेशन होगा, उसमें आ जाएगा ट्वेंटी प्लस आपका क्या हो जाएगा ten, fine, that is thirty. Sum आपका कंप्लीट थर्टी निकल के आ जाएगा, फाइन। समझ आ रहा है? आपका लूप चलेगा वन बाय वन, जितने एलिमेंट्स हैं तो, अ, लूप आपका जीरो इंडेक्स से लेंथ माइनस वन तक वैल्यूज को एक्सेस करेगा, ओके। तो यहाँ पे ये जीरो से लेकर जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर इंडेक्स तक की वैल्यूज को एक्सेस करेगा और उनका सम हो जाएगा, राइट। जब हमारे पास सम निकल के आ गया है थर्टी, तो नेक्स्ट हमने क्या कमांड दिया है, mean sum divided by length. तो जो आपकी सम है वो किससे डिवाइड हो जाएगी, लेंथ से डिवाइड हो जाएगी। हमारी यहाँ पे सम थर्टी है और लेंथ क्या है, फाइव एलिमेंट्स है, देखो one two three four five, okay, divide हो जाएगी, ओके, और, अ, डिवाइड होके आपका क्या आ जाएगा, mean, right, thirty divided by five यहाँ पे आ जाएगा, फाइन। तो अब देखो given tuple is T one, तो हमने tuple को प्रिंट कराया, ये हमारी tuple है, and the mean of the values, uh, of the tuple is mean, और ये हमने मीन को प्रिंट करा दिया, ओके। फाइव सिक्स थर्टी होता है, तो ये हमारे यहाँ पे मीन वैल्यू आ गई है, डिवाइड हो जाएगा ना, थर्टी डिवाइडेड बाय फाइव, तो ऑब्वियसली ये सिक्स आया, आपकी मीन वैल्यू आ गई सिक्स, ठीक है, सिक्स पॉइंट जीरो क्योंकि फ्लोट, अ, फ्लोट में आया है, ठीक है, सिक्स पॉइंट जीरो ये आपकी आ गई। तो सिंपल आपने क्या किया है, देखो यहाँ पे पहले tuple को एंटर कराया, ओके, tuple की लेंथ को फाइंड आउट किया। अभी ह-, हमको यहाँ पे क्या करना है, मीन निकालना है। मीन क्या होता है, sum of value divided by number of values, okay. तो वन बाय वन क्या किया हमने, सम किया है वैल्यूज को एक्सेस करके, tuple के एलिमेंट्स को, की वैल्यूज को एक्सेस करके by using the for loop हमने सम निकाला और सम को डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ वैल्यूज से। Number of values is the length, okay, and then this is your mean, okay. Okay children, now we will meet in, uh, next video with other programs of tuple. Till then, keep studying and be safe.